नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी RRB NTPC और rrc group d वाले कैंडिडेट्स हैं, आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है। जहाँ दोस्तों आप सभी के रिजल्ट और एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग ही अपडेट आई हुई है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू किया जाए। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी कैंडिडेट्स को ये पता था कि 4 मार्च को यहाँ पर रेलवे ने हम सभी स्टूडेंट से यहाँ पर वादा करके रखा था कि जो हाई पावर कमेटी उन्होंने गठित किया था एनटीपीसी और ग्रुप डी के जितने भी प्रॉब्लम्स है उसके रिगार्डिंग, तो उसका रिपोर्ट जो है वो 4 मार्च को यहाँ पर आने वाला था। बट जो 4 मार्च तो यहाँ पर गुजर गया दोस्तों, लेकिन अभी तक जो है रिपोर्ट का अता पता भी नहीं है। बट इसके रिगार्डिंग जो है कल यहाँ पर जो हमारे रेल मंत्री है अश्विनी वैष्णव जी, उन्होंने यहाँ पर अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है, जहाँ पर उन्होंने ये मेंशन किया है कि हाई पावर कमेटी को करीब 3 लाख रिप्रेजेंटेशंस मिले हैं। कमेटी ने इसका विश्लेषण कर लिया है और कुछ ही दिनों में आरआरबी समाधान नोटिफाई कर देगा। यहाँ पर जो है हैशटैग रेलवे भर्ती। अब देखिए उन्होंने जो है साफ साफ यहाँ पे कहा है कि हाई पावर कमेटी जो उन्होंने गठित किया था, सबसे पहले जिनको ये नहीं पता कि हाई पावर कमेटी क्यों गठित किया गया था, तो वो मैं एक बार बता देता हूँ कि आपके जो एनटीपीसी में जो रिजल्ट में जो गड़बड़ियाँ यहाँ पर रेलवे की तरफ से की गई थी, उस गड़बड़ी को सुधार करने के लिए और वन स्टूडेंट वन रिजल्ट के लिए यहाँ पर जो है हम लोग की तरफ से गुहार लगाई गई थी, उसको ठीक करने के लिए जो है यहाँ पर जो है हाई पावर कमेटी गठित किया गया था। और इसके अलावा आरआरबी ग्रुप डी जो आपका रेलवे ग्रुप डी भर्ती है, उसमें जो है सेकंड सीबीटी टू जो यहाँ पर जो है यानी कि मेंस एग्जाम जो रेलवे कंडक्ट करने वाली थी, उसको यहाँ पर हटाने का जो प्लान बनाया गया था, ठीक है। तो इन दोनों जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए थे, ठीक है, इन दोनों प्रॉब्लम्स को यहाँ पर सॉल्व करने के लिए जो है हाई पावर कमेटी का गठन किया गया था, ठीक है। अब ऐसा कहा गया था कि 4 मार्च तक जो है आपका हाई पावर कमेटी जो है अपना रिपोर्ट सौंप देगी और इसके अलावा जो है कुछ ही दिनों में जो है उसका सॉल्यूशन भी आ ही जाएगा। लेकिन 4 मार्च पार हो गया, बट कोई भी तरफ से यहाँ पर रिपोर्ट तो पता नहीं सौंपा गया है या नहीं सौंपा गया, या फिर सिर्फ हवा चल रहा है, ठीक है। लेकिन ये यहाँ पर जो है रेल मंत्री ने खुद ट्वीट करके बताया है कि 3 लाख रिप्रेजेंटेशन उनको मिले हैं, यानी कि 3 लाख कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना पक्ष रखा है रिप्रेजेंटेशंस के बारे में। अब देखिए 3 लाख कैंडिडेट्स कुल ऐसे कैंडिडेट्स नहीं हैं जिन्होंने सिर्फ रिप्रेजेंटेशन सिर्फ यहाँ पर रिजल्ट और ये सीबीटी टू के विरोध में रखा है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने इसके सपोर्ट में भी रखा है, बट उनकी संख्या काफ़ी कम है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को मान के चलना है कि यहाँ पर 3 लाख रिप्रेजेंटेटिव उनको टोटल मिले हैं और ये भी उनका कहना है कि कमेटी ने इसका विश्लेषण भी कर लिया है, ठीक है। कमेटी जो है सब कुछ देख लिया कि हाँ क्या प्रॉब्लम है, अब क्या इसका सॉल्यूशन है, वो भी उन लोग डिसाइड कर चुके हैं और कुछ ही दिनों में जो है ये लोग समाधान जो है नोटिफाई कर देंगे, यानी कि जो क्या सॉल्यूशन रहेगा, आगे का क्या डिसीजन है, कैसे रिजल्ट को रिवाइज करना है या फिर करना है या नहीं करना है, ठीक है। और इसके अलावा जो है सीबीटी टू जो है ग्रुप डी में लागू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो उन सभी चीज़ों को लेकर जो है जो है कुछ दिन में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो है जो सौंपा गया है उसके बारे में भी एक अपडेट आई थी, लेकिन उसके बारे में आप लोगों को पता ही होगा, बट फिर भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पर।
अब देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कि अभ्यर्थियों ने की थी एनटीपीसी का रिजल्ट बीस गुना अधिक होने की मांग, ठीक है। अब देखिए साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ रेलवे भर्ती कमेटी ने रिपोर्ट सौंपी है, मिल सकती है राहत, ठीक है। तो देखिए इतना लंबा तो मैं आप लोगों को पढ़ के बताने वाला नहीं हूँ, मैं इन शॉर्ट बता देता हूँ यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पर साफ साफ यही लिखा हुआ है कि जो रेलवे जो कमेटी हाई पावर कमेटी थी उन्होंने जो है अपना रिपोर्ट सौंप दिया है, ठीक है, और उन्होंने विश्लेषण भी कर लिया है, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि जितने भी रिप्रेजेंटेशन प्रोवाइड किए गए थे कैंडिडेट्स की तरफ से, उन रिप्रेजेंटेशन को अच्छे से यहाँ पर इन्होंने क्लियरली वेरीफाई किया। वेरीफाई करने के बाद जो है क्या रिपोर्ट इन्होंने प्रिपेयर किया, जो भी प्रिपेयर किया उन्होंने भर्ती बोर्ड को यहाँ पर सौंप दिया। अब जो आगे का डिसीजन है वो भर्ती बोर्ड को लेना है, ठीक है। अब आगे की रणनीति क्या हो सकती है दोस्तों, तो हम लोग को इंतजार करना पड़ेगा कि कब तक जो है ये लोग अपना रिपोर्ट सौंप कर सकते हैं। बट एक अल्टीमेट बात मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, ये सब सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स का गेम है, ठीक है। आप लोगों को पता है कि साफ साफ अभी क्यों इसको लेट किया जा रहा है, यूपी में इलेक्शन है, दस तारीख तक आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, यूपी के इलेक्शन का, तो इसको किसी ना किसी तरह से पॉलिटाइज करना है और आगे की ओर बढ़ाना है, ठीक है। और ये पहली बार नहीं होता है, हमारे साथ जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबके साथ ही ये हमेशा की तरह होता है, ठीक है। तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, आप लोग लगे रहिए, अपना तैयारी करते रहिए, कुछ दिन में आप लोग रिप्रेजेंटेशन जो है वो यहाँ पर आपका सॉल्यूशन के रूप में निकल आएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है आप लोग अपना सी बी टी टू और ग्रुप डी के सी बी टी वन यहाँ पर दे पाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। यही जो है अपडेट आप सभी दो दो बड़ी बड़ी अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर अच्छी खबर है कि उन्होंने यहाँ पर रिपोर्ट सौंप दिया है। बाकी ये बहुत बुरी बात है कि उन्होंने अभी तक, उन्होंने कहा था कि चार माह से पहले तक हम लोग यहाँ पर रिपोर्ट सौंप कर आपका रिजोल्यूशन भी दे देंगे, ठीक है। लेकिन चार मास क्या, यहाँ पर तो छः सात मार्च आने लगे, लेकिन अभी तक जो है कुछ भी कदम नहीं उठाया गया, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। और ये था कंप्लीट डिटेल्स आज के इस वीडियो में। इसके रिगार्डिंग और, और भी कोई डाउट रहेगी आप लोगों के मन में तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।